हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका mradul trivedi यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Kiran idioms and phrases part 6। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए हुए। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके, तो देखिए got on well, got on well यानी होता है मैत्रीपूर्ण संबंध होना, या फिर हम बोल सकते हैं हेड आ फ्रेंडली रिलेशनशिप। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर 3। ओके, तो गॉट ऑन वेल यानी क्या होता है मैत्रीपूर्ण संबंध होना। नेक्स्ट है हमारा स्लिप ऑफ। स्लिप ऑफ यानी होता है लीव क्वाइटली, ठीक है, छुपके से निकल जाना। Okay, she tried to slip off, उसने भागने की कोशिश की थी, बट वॉज कॉट इमीडिएटली, लेकिन उसे पकड़ा गया, ठीक है, तुरंत ही उसे पकड़ लिया गया। Okay, looking forward to, looking forward to यानी होता है प्रतीक्षा करना, ठीक है, खुशी से किसी व्यक्ति की प्रतीक्षा करना। I am looking forward to her arrival, मैं उसके आने की क्या कर रहा था, प्रतीक्षा कर रहा था खुश होकर, ठीक है, मेरे को बहुत खुशी होने वाली थी क्योंकि वो आने वाला था। तो इसका क्या हो जाएगा, एक्सेप्टिंग विथ प्लेजर, ठीक है, प्लेजर यहाँ होता है खुशी। ओके, नेक्स्ट है हमारा rides the high horses. Rides the high horses यानी होता है सुपीरियर समझना, ठीक है, सुपीरियर समझना, महान समझना, ठीक है, या फिर ग्रेटेस्ट समझना। Okay, rides the high horses. Rack and ruin, ruin यानी क्या होता है, बर्बाद कर देना। तो देखिए यहाँ पर ऐसा क्या सेंस हमें मिल रहा है, सक्सेसफुल पता है आपको, डेप्ट पता है, रैनस्केड, ठीक है, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकते। तो इसका क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय। डिस्ट्रॉय यानी होता है किसी चीज़ को डिमोलिश कर देना, ठीक है, ढहा देना, ख़राब कर देना। ओके, तो रैक एंड रुइन का मतलब क्या होता है, डिस्ट्रॉय कर देना किसी चीज़ को। नेक्स्ट हमारा old head on young shoulders, ठीक है, तो old head on young shoulders का मतलब क्या होता है, अपने टाइम से पहले समझदार बन जाना या फिर मेच्योर हो जाना, उसे बोलते हैं हम old head on young shoulders. Okay, to be wise beyond his years, अपनी उम्र से पहले ही क्या हो जाना, समझदार हो जाना। वाइस यानी क्या होता है, समझदार होना। आयरन will, iron will यानी होता है दृढ़ इच्छा शक्ति, किसी भी चीज़ को करने की दृढ़ इच्छा शक्ति। तो क्या हो जाएगा इसका, स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन। ओके, नेक्स्ट है हमारा व्हील एंड वो, इसका मतलब होता है सुख दुख, ठीक है, हमारे जीवन में जो सुख दुख आते हैं उसे हम बोलते हैं व्हील एंड वो, ठीक है, ये आपको एरर में या फिर इम्प्रूवमेंट में मिल जाएगा ये आपको कभी ना कभी। ओके, तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, joy and sorrows. Okay, next है हमारा वाटर अंडर द ब्रिज। तो देखिए water under the bridge, something I can not change, ठीक है, जिसे हम बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते, हमारे हाथ में नहीं होता है, उसे बोलते हैं हम something I can not change, water under the bridge. Okay, next है हमारा stick stick to my guns. Stick to my guns यानी क्या होता है, देखिए इसका सेंटेंस पढ़ते हैं तब समझ में आएगा इसका मतलब क्या है, ठीक है। My parents, मेरे पेरेंट्स वांट, वांट मी, ठीक है, मुझसे चाहते थे टू स्टडी साइंस, साइंस की स्टडी करूं, बट लेकिन यहाँ पर अब क्या हो गया, कॉन्ट्रडिक्शन लग गया। I will stick to my guns and graduate in economics, लेकिन मैंने क्या ली, इकोनॉमिक्स ली और मैं ग्रेजुएट हुआ। ओके, तो देखिए यहाँ पर क्या समझ में आया, कि उसने खुद का निर्णय लिया, खुद के डिसीजन रखे, ठीक है। तो देखिए होल्ड ऑन होता है अपने होल्ड ऑन, ठीक है, अपने निर्णय पर होल्ड ऑन करना, ठीक है, टिक जाना या फिर अपना निर्णय ले लेना, hold on to my decision, okay. तो उसने खुद का डिसीजन ले लिया। नेक्स्ट है हमारा out of hand. Out of hand यानी होता है कम्प्लीटली, ठीक है। आउट ऑफ हैंड यानी क्या होता है कंप्लीटली या फिर पूरी तरह से, ठीक है, याद होना चाहिए आपको ये आउट ऑफ हैंड। नेक्स्ट हमारा the salt of the earth, पता ही होगा आपको, ठीक है। तो काइंड व्यक्ति या फिर हॉनेस्ट व्यक्ति भी हम इसे बोल सकते हैं, okay, the salt of the earth. Next हमारा हेयर्ड ऑफ हियरिंग, ठीक है, हार्ड ऑफ हियरिंग यानी क्या होता है सुनने में कठिनाई होना, ठीक है, हार्ड ऑफ हियरिंग। तो देखिए इसका क्या हो जाएगा, टू बी डेफ, ठीक है, डेफ यानी क्या होता है एक बहरा इंसान जो सुन नहीं सकता है, ठीक है, हार्ड ऑफ हियरिंग होता है, ओके। नेक्स्ट हमारा थ्रो कोल्ड वाटर, ठीक है, थ्रो कोल्ड वाटर, जो ठंडा पानी है उसे फेंक देना। इसका मतलब क्या होता है किसी भी व्यक्ति को की जो आशा है या फिर जो भी व्यक्ति ने एम रखा हुआ है, ठीक है, जो कुछ करने वाला है उसे क्या कर देना, डिस्करेज कर देना, ठीक है, हतोत्साहित कर देना किसी भी काम को करने से पहले ही, okay. Broke down, broke down होता है एक होता है टूट जाना किसी चीज़ का, ठीक है, ब्रोक डाउन हो जाना, टूट जाना, रुक जाना या फिर रोने लगना, ठीक है, ब्रोक डाउन होता है टूट जा टूट जाना या फिर रोने लगना, ओके। नेक्स्ट है हमारा बट इन, बट इन यानी होता है इंटरप्ट करना, ठीक है, इंटरप्ट करना, ठीक है, किसी भी चीज़ को बट इन करना, ठीक है, इंटरप्ट करना या रोकना या फिर बाधा डालना, ओके। अब फ्री हैंड, ठीक है, यदि आपके फ्री हैंड है, ठीक है, आपके हाथ बंधे हुए नहीं हैं तो आपको क्या मिलेगी, ठीक है, कंप्लीट लिबर्टी मिलेगी, ठीक है, आपको आज़ादी मिल जाएगी, आप फ्री हैंड हो जाओगे, ओके, आप फ्री हैंड यानी क्या होता है कंप्लीट लिबर्टी, ठीक है। As hard as a nail, as hard as a nail यानी क्या होता है बहुत ही ज़्यादा कैसा होना, इमोशनल लेस होना, ठीक है, इमोशनल लेस होना, जिसके अंदर बिल्कुल भी इमोशन नहीं होते हैं उसे बोलते हैं हम as hard as a nail, okay. Next, next है हमारा सौथ हो, ठीक है, सौथ हो या सीथ हो, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है एग्जामाइन करना या फिर डिटेक्ट करना किसी चीज़ को, ठीक है, मैं कई बार करा चुका हूँ। सीथ, सीथ हो यानी क्या होता है एग्जामाइन करना, ओके, या फिर डिटेक्ट करना, पता लगाना, okay. Has a bee in her bonnet, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा एन ऑब्सेस्ड पर्सन, ठीक है, एन ऑब्सेस्ड पर्सन यानी किसी भी चीज़ को या किसी भी चीज़ को करने का भूत सवार हो जाना कि मुझे ये करना ही करना है, ओके। उसी तरह has a bee in her bonnet, okay, इसका मतलब क्या होता है कोई किसी भी चीज़ को करने का भूत सवार हो जाना। कॉच पटेटो, कॉच पटेटो एक ऐसा व्यक्ति जो डले डले बस टीवी देखता रहता है, उसे बोलते हैं हम कॉच पटेटो, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा who a fashion ideas person who prefers to watch television, ठीक है, a person who prefers to watch television, एक ऐसा व्यक्ति जो प्रेफर करता है क्या करना, टेलीविज़न को देखना, टीवी को देखना। अब पर्सन, ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारा Stand by, stand by होता है सपोर्ट करना, सहारा देना, ठीक है, सपोर्ट करना किसी व्यक्ति को, ठीक है, स्टैंड बाय, ठीक है। I accept my friends to stand by me, कि मैं आशा रखता हूँ मेरे दोस्तों से कि वो मेरी क्या करें, सहायता करें, सपोर्ट करें, ओके। ब्रोकअप, ब्रोकअप तो आपको पता ही होगा, संबंध विच्छेद हो जाना, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं डिसबैंड इटसेल्फ, ठीक है, ख़राब हो जाना संबंध। डिस्टर्ब तो देखिए अलग हो जाएगा, broke each other, instruments, instruments नहीं तोड़ना, बैंक, बेंट बैंकरप्ट, पागल हो जाना नहीं, डिसबैंड इटसेल्फ, ठीक है, टूट जाना किसी चीज़ का, okay. Carry the bell, carry the bell यानी क्या होता है, बी इन चार्ज, ठीक है, चार्ज में होना, ठीक है, तो कैरी द बेल यानी होता है बी इन चार्ज, आपके पास हर चीज़ का चार्ज होता है कि आप इसे कर सकते हैं, ठीक है, अधिकार होना, okay, carry the bell. Next है हमारा beyond the pale, beyond the pale यानी होता है समझ से परे होना, ठीक है, अनरीजनेबल होना, अतार्किक होना किसी चीज़ का, ओके। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।